काबा के पूर्व इमाम को हुई 10 साल की सजा। सऊदी अरब की एक अदालत ने मक्का स्थित खानाए काबा के पूर्व इमाम और धर्म प्रचारक शेख सालेह अल तालिब को 10 साल कैद की सजा सुनाई है। खानाए काबा को मुसलमानों के सबसे पवित्र धार्मिक स्थलों में एक माना जाता है। अमेरिका स्थित rights group Democracy for the Arab World Now DAWN ने कहा कि रियाद में स्पेशलाइज्ड क्रिमिनल अपील कोर्ट ने मक्का मस्जिद के पूर्व इमाम शेख सालेह अल तालिब को 10 साल की जेल की सजा सुनाई है। मिडिल ईस्ट आई की रिपोर्ट के अनुसार सऊदी अधिकारियों ने 2018 में तालिब को बिना कारण बताए गिरफ्तार किया था। सऊदी अरब में मनोरंजन जगत को कंट्रोल करने वाली संस्था जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की आलोचना करने के बाद उनकी गिरफ्तारी की गई थी। आरोप है कि उन्होंने उन संगीत कार्यक्रमों और कार्यक्रमों की निंदा करते हुए दावा किया था कि उनसे देश के धार्मिक और सांस्कृतिक मानकों का उल्लंघन होता है। तालिब के वैश्विक अनुयायी हैं। हजारों लोग यूट्यूब पर उनके उपदेश और कुरान के पाठ को देखते हैं। उनकी गिरफ्तारी तब हुई जब Saudi crown prince Mohammed bin Salman ने सऊदी समाज में सुधार और खाड़ी साम्राज्य की तेलनिर्भर अर्थव्यवस्था में विविधता लाने के लिए अपना अभियान जारी रखा। मिडिल ईस्ट आई के मुताबिक सऊदी क्राउन प्रिंस की कट्टरपंथी संगठनों की तरफ से कड़ी निंदा की जा रही थी। इस दौरान दर्जनों प्रमुख मौलवियों और इमामों को गिरफ्तार किया है। दिवंगत पत्रकार जमाल खशोगी द्वारा स्थापित एक समूह डॉन ने ट्विटर पर तालिब की अदालती सजा की पुष्टि की। मिडिल ईस्ट आई की रिपोर्ट के अनुसार डॉन के प्रवक्ता अब्दुल्ला अलाउद ने जेल की सजा की निंदा की और कहा कि यह मौलवियों और इमामों के बढ़ते पैटर्न का हिस्सा है, जो एमबीएस द्वारा अपनाए गए सुधारों के खिलाफ बोलने के लिए कारावास का सामना कर रहे हैं। हाल ही में गिरफ्तार किए गए अन्य आलोचकों में पीएचडी छात्र सलमा अल-शहाब को सऊदी सरकार की आलोचना करने वाले ट्वीट के लिए 34 साल जेल की सजा सुनाई गई थी।